हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं मिली यादव और स्वागत करती हूं आपका अपने YouTube channel knowledge etude maths में। आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं class tenth R S Aggarwal new edition chapter one exercise one D real number से क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन का सोल्यूशन। इस क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में prove that four minus root three is an irrational number given that root three is an irrational number. ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में अगर ऐसा दिया होगा कि given that root three is irrational number, तब आपका ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आएगा या फिर उससे कम नंबर का होगा, क्योंकि ये स्टेप बहुत ईजी है। बस इसको यहाँ पर ये तो दिया ही हुआ है, बस हमें इतने को प्रूफ करना है। लेकिन सिर्फ क्वेश्चन में अगर इतना पोर्शन ना दिया हो ये चीज़ कि ये इरेशनल नंबर है, सिर्फ केवल दिया हो कि सिर्फ इतना प्रूफ करना हो इरेशनल नंबर, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि इस रूट थ्री को इरेशनल प्रूफ करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर तब फोर माइनस रूट थ्री को प्रूफ करेंगे। यहाँ पर जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है तो आपका क्वेश्चन बहुत ईजी हो गया, तो अब आपको सिर्फ इतने को प्रूफ करना है। अब आप क्या करेंगे कि फोर माइनस रूट थ्री को इरेशनल प्रूफ करने के लिए सबसे पहले आप इसे रैशनल एज्यूम कर लेंगे। तो चलिए इसे एज्यूम कर लेते हैं। Let us assume that four minus root three is a rational number. ये रैशनल नंबर है तो ये पी बाई क्यू के फॉर्मेट में ही होगा, तो हम इसे लिखेंगे now let now let four minus root three is equal to A upon B, जो कि पी बाई क्यू के फॉर्मेट में है, जहां ए और बी आपके क्या हैं, को प्राइम है, where A and B are co primes. ये आप पे, ये आपके आपस में को प्राइम है और साथ ही साथ एक इंटीजर भी है। देखिए को प्राइम क्या होता है, ऐसे नंबर्स जिनके आपस में वन के अलावा और कोई कॉमन फैक्टर ना हो। जैसे कि आप थ्री बाई टू ले रहे हैं, थ्री बाई टू के बीच में यहाँ वन से सिर्फ ये दोनों डिवाइड हो सकते हैं और किसी नंबर से डिवाइड नहीं हो सकते, ऐसे ही ये को प्राइम कहे जाएंगे। और इंटीजर वो होते हैं जिन्हें आप नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं, यानी आपके ज़ीरो से लेके आपके इनफाइनाइट पॉजिटिव वाले और इनफाइनाइट निगेटिव तक के वाले नंबर्स, यानी निगेटिव पॉजिटिव और ज़ीरो सारे नंबर्स आपके क्या हैं, को प्राइम नंबर्स हैं, सॉरी इंटीजर्स होते हैं, तो वो इंटीजर है। और साथ ही साथ इसमें एक और कंडीशन होती है कि b is not equal to zero होना चाहिए, क्योंकि बी ज़ीरो हो जाएगा अगर कोई भी रैशनल नंबर में तो वो आपका रैशनल नंबर नहीं होगा, तो इसलिए b is not equal to zero होना चाहिए। अब जैसा कि आपने four minus root three is equal to A upon B ऐसा लेट किया है, तो आपको क्वेश्चन में तो सिर्फ केवल रूट थ्री को एक इरेशनल नंबर दिया है, बाकी नंबर्स का तो नहीं दिया। तो अब आप सिर्फ रूट थ्री को एक साइड रखिए और बाकी नंबर्स को दूसरे साइड कर दीजिए। तो अगर हम फोर इधर ए को इधर ट्रांसफ़र कर लेंगे तो ए अप ए माइनस बी हो जाएगा और रूट थ्री को हम इधर लिख देते हैं तो ये प्लस में हो जाएगा। इसे अगर हम ऐसे सीधा सीधा लिखें कि root three is equal to four minus A upon B, ऐसे हम अगर लिख दें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
इसमें अगर हम माइनस कॉमन ले लें या फिर इसको एज इट इज़ ही रख दे, रख देते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम यहाँ पर जैसा कि लेट किए हैं ए और बी आपस में क्या है, इंटीजर्स हैं, तो हम यहाँ लिखेंगे as we know that A and B are integers. अगर ये इंटीजर्स हैं, मतलब इंटीजर्स वो होते हैं जैसे कि आप ए की जगह पे टू लिख लेंगे और बी की जगह पे आप अगर मान लीजिए थ्री ही लिख देंगे तब भी ये इंटीजर हैं। तो ये इंटीजर ही आपका एक रैशनल नंबर दिख रहा है कि नहीं? देखिए ये आपके रैशनल नंबर हैं क्योंकि यहाँ पे ए और बी के फॉर्मेट में लिखा है। तो अगर ये इंटीजर है इसका मतलब ए और बी एक रैशनल नंबर है, और ए और बी रैशनल है तो उसके साथ ऐड, ऐड करिए या माइनस करिए, जो भी नंबर आता है वो भी रैशनल ही होता है। तो अगर ये इंटीजर है तो हम कह सकते हैं therefore four minus A upon B is a rational number, क्योंकि अगर ये इंटीजर होंगे तो ये एक रैशनल नंबर होगा, और अगर ये रैशनल है तो इसके इक्वल में लिखी हुई वैल्यू भी तो रैशनल हुई। तो हम कह सकते हैं therefore root three is also a rational number. तो अगर ये भी आपका रैशनल नंबर हो गया तो हम कह देंगे कि ये दोनों इक्वल है, लेकिन आपको गिवन क्या है, रूट थ्री तो इरेशनल है, तो बट हम यहाँ लिखेंगे given that, given that root three is an irrational number. ये इरेशनल नंबर दिया है, इसका मतलब हमने जो लेट किया है वो गलत लेट किया है कि ये आपकी पूरी वैल्यू रैशनल नंबर है, क्योंकि अगर रूट थ्री के साथ इरेशनल नंबर के साथ कुछ भी अगर जोड़िए या घटाइए तो इरेशनल ही आता है। तो ये आपका इरेशनल नंबर है, तो ये हमने जो इसको रैशनल लेट किया है तो वो गलत लेट किया है। तो इसका मतलब होगा हमारा this shows that, this shows that our assumption is incorrect. ये हमने गलत लेट किया, तो देयरफॉर जो ये नंबर है फोर माइनस रूट थ्री वो एक इरेशनल नंबर है, क्योंकि ये तो अब इरेशनल की प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, is an irrational number, irrational number hence proved. तो आपको बस ऐसे ही सॉल्व करना है, क्योंकि आपको क्वेश्चन में तो दिया है रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है, तो आपका काम एकदम आसान हो गया है, आपको इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं करना, बस ऐसे ही सॉल्व कर देना है। तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं। वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करना।
क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे कह रहा है three plus five root two is an irrational number given that root two is an irrational number. तो ये भी आपका बहुत ईजी क्वेश्चन बन गया है क्योंकि इसमें आपको रूट टू इरेशनल दिया हुआ है, और अगर रूट टू इरेशनल नहीं दिया होता तो आपको सबसे पहले रूट टू को इरेशनल प्रूफ करना होता। तो यहाँ पर हमें इसे इरेशनल प्रूफ करना है और इस टाइप के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में दो से तीन नंबर के आते हैं, और अगर ये नहीं दिया होता इतना स्टेटमेंट तो आपका फोर मार्क्स का आता है। तो सबसे पहले अगर ये इरेशनल नंबर है तो हम इसको पहले इरेशनल मान के चलते हैं, और अगर इसकी प्रॉपर्टी रैशनल से नहीं मैच करेगी तो हम कह देंगे कि हमने गलत एज्यूम किया था। तो हम यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं, let us assume that three plus five root two is a rational number. तो अगर ये रैशनल है तो पी बाई क्यू के फॉर्मेट में होगा। तो therefore now let, let three plus five root two is equal to A by B, जहाँ ए और बी आपके क्या हैं, इंटीजर्स हैं और को प्राइम है, where A and B are co prime. Co prime मैंने आपको बताया जिनके बीच में कॉमन फैक्टर सिर्फ वन होता है एंड, uh, इंटीजर, और साथ ही साथ क्या है, एक इंटीजर है। और एक और कंडीशन है आपकी कि b is not equal to zero होना चाहिए, नहीं तो ये वैल्यू आपकी इरेशनल नहीं होगी। तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमने three plus five root two is equal to A by B लिखा है, तो हमको तो सिर्फ क्वेश्चन में रूट टू इरेशनल दिया है, बाकी क्वेश्चंस को तो नहीं दिया, बाकी नंबर्स को तो नहीं दिया। तो हम रूट टू को एक साइड कर लेंगे और बाकी नंबर्स को एक साइड कर लेंगे। तो हम यहाँ क्या करते हैं कि फाइव रूट टू रहने देते हैं और यहाँ ए बाई बी और इस थ्री को ट्रांसफ़र करेंगे तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। अब हम यहाँ पर इस रूट टू को एक साइड रखते हैं तो ए अपॉन ये फाइव को ट्रांसफ़र करेंगे तो five b minus three by five, क्योंकि फाइव जब यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा तो इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और इसके डिवाइड में वन होता है तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपका एक नंबर बन जाएगा। अब हम जानते हैं as we know that, as we know that A and B are integers, दोनों इंटीजर्स हैं, मैंने आपको बताया इंटीजर्स वो होते हैं जिन नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करेंगे। तो अगर ये इंटीजर्स हैं तो इसका मतलब है कि ये आपके एक रैशनल फॉर्म में होंगे। तो therefore A upon five B minus three upon five is a rational, rational number. ये रैशनल नंबर है और रैशनल नंबर के इक्वल में कोई भी नंबर है अगर लिखा तो वो भी रैशनल ही होगा, तभी तो इक्वल लिखा है। तो हम कह सकते हैं therefore root two is also a rational number. लेकिन हमको गिवन है कि रूट टू तो इरेशनल है, but given that, given that root two is an irrational number. इसका मतलब हमने गलत एज्यूम किया है। तो this shows that our assumption is incorrect. जो हमने लेट किया है वो गलत है। अगर ये इनकरेक्ट है कि ये एक रैशनल है तो इसका मतलब है कि इरेशनल ही हुआ। तो therefore three plus five root two is an irrational number, hence proved. तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेवन और सिक्स और सेवन का सोल्यूशन। और वीडियो समझ में आ रहा है तो ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में, यस मैम समझ में आ रहा है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को जब प्रेस करेंगे तभी आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो बने रहिए इस चैनल के साथ में। Thank you so much for watching.